खुद स्टीव जॉब्स की बेटी आईफोन 14 को ट्रोल कर रही है एसा क्यों कर रही है वो? उसने मीम डाला है स्टीव जॉब्स की बेटी शुब्स आपको पता होगा जिन्होंने एपल का निर्माड किया जो पहला आईफोन लेके आए Apple company जिन्होंने established की Steve Woznek के साथ मिलकर बहुत बड़े आदमी थे, अब हमारे साथ नहीं है लेकिन Apple की शुरुआत उन्हों नहीं की थी जो iPhone अभी आप अपने हाथ में लेकर घूम रहे हैं उसकी शुरुआत Steve Jobs नहीं की थी उनकी खुद की बेटी एक meme शेर कर रही है iPhone 14 को ट्रोल कर रही है अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि नए iPhone लाँच हो और वो ट्रोल ना हो चाहें बैटरी को लेकर कहलो, चाहें डिजाइन को लेकर कहलो हर तरीके से हर साल जब iPhone निकलता है तो Android users या जितने भी लोग iPhone पसंद नहीं करते या पसंद भी करते हैं, उसको ट्रोल करते हैं तो कैसे ट्रोल हुआ है इस चीस के बारे में बात करेंगे उस से जो Steve Jobs की बेटी उन्होंने शेर की है एक बुढ़ा आदमी, जिस तरीके की शर्ट उसमें पहनी हुई है उस तरीके की शर्टी वो दुबारा खरीद रहा है तो उन्होंने ये कोट करते हुआ है ये मैं हूँ अपने iPhone को बदलते हुए इनका कहने का मतलब ये है कि जो iPhone नया निकला है वो पुराने iPhone जैसा ही है मतलब कि iPhone 14 बिलकुल iPhone 13 जैसा ही है और ज्यादा difference नहीं है बस नाम पलट कर एक नया iPhone लॉंच कर दिया है और उनका कहना काफी हद तक सही भी है मैं मानता हूँ क्योंकि design में कोई change नहीं हुआ है टेकनोलोजी को कहले हूँ आप छोटे मोटे screen change, camera change वगएरा सब हुए है लेकिन दिखने में अगर आप करें तो देखें तो iPhone 14 और iPhone 13 लगभग सेम लगते हैं इन लोगों ने जो भी innovation इस बार थोड़ी बहुत की है वो इनके pro models में की है और normal जो base model है जैसे iPhone 14 और iPhone 14 Plus उसमें कोई change नहीं किया इन फाक्ट उसमें जो processor लगा हुआ है वो भी Apple का A15 Bionic chip लगी हुई है जो कि iPhone 13 में भी देखने को मिलती थी ज़्यादा change उसमें है नहीं और उनका कहना है कि बस number बढ़ा दिये गए है जबकि मैं बता दू यहाँ पर जो iPhone 13 mini है अब iPhone 14 mini बंद कर दिया गया है कोई है ही नहीं iPhone 14 mini उसकी जगा पर iPhone 14 plus इंटर्ड्यूस करा दिया गया है चोटी स्क्रीन जो की iPhone 13 mini में थी अब iPhone 14 में वो प्लस कर दी गई है एक बड़ा phone इंटर्ड्यूस करा दिया गया है मीनी वाले phone के जगा क्योंकि mini phone चोटे phone के market अब जा चुकी है जादा कोई इस्तमाल ही नहीं करता चोटे phone market में है ही नहीं अब सब बड़ा चाते है क्योंकि सस्ते में बड़ी स्क्रीप मिल जाती है तो फिल लो क्यों चोटा phone लेना पसंद करेंगे तो यहाँ पर ट्रोल उन्हें ऐसे किया है मेरी भी बिल्कुल यही राया है बाई जब आप कोई नया model निकालते हो तो उसमें कुछ तो बदलाव करो अब बात करें pro models की तो वहाँ पर जो notch है ना वो उसमें change देखने को मिला है वो एकदम pill sized है ऐसे और उसे वो adventure वाला या कोई island या कौन सा पता नहीं क्या बोल रहे हैं उसको लोग उसको भी ट्रोल कर रहे है कि वहाँ क्या भंगड़ा होगा क्या वहाँ पर जादू चलेग आइफोन 13 में battery percentage नहीं देख सकते उपर है लेकिन वो चीज़ अब नए iOS update में ले आएं बेसिक चीज़ों को लाते जाते लाते जाते करते रहते नौच के साथ ही खेल रहे हैं वो जबकि बहुत सारी ऐसी company आया Android में जो बहुत innovation ला रही हैं सामने और आइफोन अभी भी basic चीज़ों को चेंज करने में लगा हुआ है देखने माली बात यह है कि camera में improvement तो देखने को मिली है battery भी बोल रहे है अब तक कि best battery आइफोन की इन्होंने ज्यादा innovation दिखाया नहीं है तो यही मेरी रहा है बाई ट्रोल तो होना ही चाहिए कुछ तो बदलाव लाने ही चाहि नहीं आइफोन को शाद उनको यह लगता होगा कि उनकी पिता जी थे ज्यादा innovation लेकर आते थे और सभी माइन में स्टीव जॉब्स बहुत innovation लेकर आते थे उनका जो आई-पॉड था वो जब designer लेकर आये तो उन्होंने उसे पानी में डाल दिया था और बुल-बुले निक अगली वीडियो में थैक यू सू मच और गुड बाई